विद्यार थी मित्रो, प्रेणा विद्याल एमा आपनो स्वागत छे आजे अपने धुरण न विशाई हिंदी एमा आपने सिखवानाचे ब्याकरण एमाचे तमार मुख्यों मुद्ध वाक्यों ना प्रकार वाक्यों किसे कहते है चार्थकषबदों का एसे आक्रम जो पुन अर्थ रप्ता हो उसे वाक्यों कहजले άता है ऐसे वाक्यों कहे जाता है एटले के जे वाक्य रखना जे सब्दनों सम्हु छे ए सम्हु योग्यप्र अमा गुठवाईलों हो जोए अने एनों सम्पून अर्थ प्रगट थवो जोए एने सुके हमा आवे छे वाक्य दाखला तेरी के मीना खा रही है तो मीना खा रही है एक रियानी अंदर आपने पश्ट सम्झाए जाए छे कई मीना सुकरी रही छे खाई रही छे बिजु के खाना मीना पी रही है एवुँ चैरे आपड़े बोले तो ए वाक्य रतन्यानी अंदर आपड़े वाक्यों अर्थ पश्ट थतो नथी तो एने आप वाक्या कहते है, पूनक्रम, जयारी तीमे तमने कि दूते मीना खार ही है", तो ए वाक्या ने यंदर मीना खार ही है पष्ड आपने शमझाये जाये शյे ए वाक्यान आर्थ, पड़ मीना います, फीर हीS us us कारण के ए वाक्यानी अंदर एनो क्राम योग्या नथी। अब एना जाधारे आपणे बीजु सुक्यान वाक्या के भेद। एटले के वाक्याना प्रकार। तो वाक्याना मुख्य बे प्रकार छे। रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर। वाक्याना कितला प्रकार छे रचना के आधार पर और अर्थ के आधार पर आज हम सिखने जा रहे हैं रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार तीन है और अर्थ के आधार पर वाक्य के रचना के प्रकार जादा है इसलिए आज हम सिखेंगे रचना के आधार पर वाक्य के प्र तो रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार कितने हैं तीन पहला वाला है सरल वाक्य दूसरा वाला है संयुक्त वाक्य तीसरा वाला है मिश्र वाक्य हम अच्छी तरह से जानते हैं कि वाक्य रचना का भेद, वाक्य के भेद कितने हैं, दो, पहला वाला है रचना के आधार पर वाक्य के प्रकार और अर्थ के आधार पर, यानि कि वाक्य का भेद दो है, रचना और अर्थ, हम आज सिखने जा रहे हैं, वो है रचना के आधार पर वाक्यों की प्रकार तो रचना के आधार प्रवाक्य के प्रकार कितने हैं सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य आज हम देखेंगे पहला वाला वाक्य सरल वाक्य किसको कहा जाता है तो सरल वाक्य किसको कहा जाता है उसमें से मैंने व्याख्या लिखे है वो अच्छी तरह से दिखने के लिए सरल वाक्य, जिस वाक्य में एक उद्धेश्य और एक ही विध्य हो और थात जिसमें एक ही मुख्य क्रिया हो उसे सरल वाक्य कहते है क्या है गुजराती में सरल वाक्य किसे कहते है तर सरल वाक्य कोने कहवा मा आये चे जे वाक्य मा एक कज उद्धेश्य और एक कस्मोई विध्य होई एने सुखे अमा प्रवाक्या जाता है जिस वाक्य में एक ही उद्धेश्य और एक ही विध्या हो और था जिसमें शीर्फ एक ही मुख्य क्रिया हो उसलिए कुण सा वाक्या बोला जाता है जैसे कि हम देखते है उधारण चमेली टेक्तर चला रही है उसमें चमेली क्या कर रही है टेक्तर चला रही है उद्धेश्य कितना है एक और विध्य कितना है टेक्तर चला रही है चमेली है एक ही करता है और एक ही विध्य है जिसमें एक ही करता और एक ही क्रिया हो उसमें सरर कहा जाता है जैसे कि तेक्टर चला रही है तो किया कर रही है चला रही है जोझा होती है वह किससे होती है चमेले से होती है इसलिए उसको क्या बोला जाता है सरल वाक्य बोला जाता है अर्थाद दुसरी व्याख्या मामे ने लिखा है कि जिसमें सिर्फ एक ही मुख्य क्रिया हो उससे सरल वाक्य कही जाता है एक ही उद्देशिय हो एक ही विधे हो उसको भी सरल वाक्य बोला जाता है और एक ही मुख क्रिया हो उससे भी सरवाक्र को मुझ्य क्रिया खांकर शो गई, इसमें क्या होता है खांकर सो गई, लेकिन उसमें मुख्य क्रिया क्या है मुन्नी ने पिज्जा तो खाया और खा कर क्या खो गई सो गई यानि कि उसमें मुख्य क्रिया क्या होगी सोने की खाने की नहीं दो क्रिया है लेकिन मुख्य क्रिया क्या है सोने की है इसलिए ये भी वाक्यों तुम्हारा क्या बनेगा सरल वाक्या ही बनेगा भले ही सबni लेकिन मुख्य क्रिया मुख्य विधय क्या है सोणा इसलिए वह वाकियों बला जाएगा कारण कि मुनित चुला अँग्या कर गई सौ यानिकी 10 गंट पांच गंट चे अटाव। सौ गई इसलिए यह वाकियों चोने की मुख्य क्रिया χोगी इस अब याmis सिस्के याद रखने की जो trips है वह हम देखलेंगे सरंळ वाक्य में एक करता होता है और यह मुख्यक्रिया होती है यानि कि za एक करता कौनbilirता है मुन्नी और मुख्य क्रिया क्या है फ्याना फ्यान बोला जाएगा अब दूसरा प्रकार है संयुक्त वाक्य संयुक्त वाक्य में हम जब देखेंगे जब दो सरल वाक्य या एक सरल और एक मिश्र वाक्य आपस में जूर रहे हो तो उसे संयुक्त वाक्य कमते हैं एक या दो एक सरल और एक मिश्र वाक्य आपस में दोनों जोड़ जाते हैं उसको क्या बोलते हैं संयुक्त वाक्य कहते हैं और स्वतंत्र अर्थ प्रगड करते हैं उसको भी संयुक्त वाक्य कहे जाता है जैसे कि हम एक उधारन देखेंगे एक वाक्य को जोड़ने के लिए और या अन् कौन-कौन सा सब्दा आता है वो भी हम देख लेंगे यानि कि संयुक्त वाक्य को दो वाक्य होते हैं एक सरल वाक्य और मिस्र वाक्य को जोडने के लिए कौन सा सब्द उप्योग किया जाता है वो सब्द हम देखते हैं अगर वाक्य में जोडने के लिए और सब्द और अन्य यह अन्य, लेकिन âभी जबकी केवल के लिए। इसलीए एसा जो सब्द है, वो सब्द संध वाक्य जोंने के लिए होता है। कि संध वाक्य दो वाक्य से बना हो, एक सरल और एक मिश्र वाक्य, दोनों स्वतंत्र अर्थ क्या प्रगट करते हैं? उससे हम संयुक्त वाक्या कहते हैं जैसे कि चमेली नाच रही है और पपु देख रहा हो दोनों वाकिये चमेली नाच रही है वो भी सतंत्र अर्थ प्रगट करती है और पपु देख रहा है वो भी क्या करता है सतंत्र अर्थ प्रगट करता है लेकिन उसको जोडने के लिए और सब्द हमने लिया है तो और सब्द वो जोडने के लिए लिया है इसलिए उसको क्या बोलते है संयुक्त वाक्य जैसे कि हमारी व्याख्या है दो सरल वाक्य एक दूसरे से जोडने के लिए जो दो वाक्य सतंत्र अर्थ प्रगड करता है लेकिन जोडने वाला सब्द जब आता है तो एक ही वाक्य बनते हैं उससे संयुक्त वाक्य कहते हैं जमेली नाच रही है और पपु देख रहा है तो वो दोनों वाक्य है वो संयुक्त वाक्य कहे जाएगा क्योंकि और सब्द जे है वो संयुक्त वाक्य जोडने के लिए ये सब्द का पहचान है इसलिए ये अगले हफ्ते में हम मिश्त्रवात्य के बारे में सिखेंगे अस्तू